स्वाइ गाइज दिस इस सुनील मालविया और आप देख रहे है जेनराट टेक तो दोस्तो आज हम अंबॉक्सिंग करने वाले हैं एक बहुत ही बैतरीन से फिटनेस स्मार्ट वाच की एक फिटनेस स्मार्ट ट्रैकर है इसका मॉडल नंबर है G26 और बहुत सारी अच्छी खासी खास बात है इसके अंदर आपको 3 face values मिल जाते है 4 sports mode मिल जाता है jogging, walking, cycling, mountaining के लिए साधी साथ दोस्तों इसके अंदर आप blood pressure, heart rate या फिर oxygen level check कर सकते है आपके body का सबसे अच्छी बात करें तो इसके अंदर 7 days का battery backup time आपको मिलता है तो बहुत सारी अच्छी बात है तो इसकी unboxing हम अभी करेंगे पूरी तरह से देखेंगे कि कितना खास है ये product साधी साथ बहुत सारे colors में भी आपको मिलता है मैं आपको colors देखा तो यहाँ पर देखें यह यह देखें तो different colors में भी यह watches जो है यह आपको देखने मिल जाएगी तो अगर आप खरीदना चाते तो जरूर खरीदियेगा इस smart watch को अगर यह video at the end आपको अच्छा लगता है और आपको लगता है कि यह watch मुझे खरीदनी है तो मैंने इसका purchase link description box में दिया हुआ है click करें और आज ही smart watch को buy कर सकते है अब दोस्तों जितने भी मेरे subscribers है बहुत बहुत शुक्री हमारे चैनल को subscribe करने के लिए बट एक और important update देदू आपको कि subscribe के साथ please वो bell icon को भी करें साथी साथ दोस्तों जिन लोगोंने subscribe नहीं किया है नए है हमारे चैनल पर उनसे दर्खवास्त करूँगा कि जरू subscribe करें हमारे चैनल को और इस चैनल पर बने रहने का look तो चली दोस्तों unboxing करते हैं इस बैतरीन से देखने वाले G26 smart fitness tracker की तो यह smart watch वैसे तो बहुत ही ब alert pressure monitor करना इसके back portion पर कुछ और features लिखे गए है जो है step, pedometer, sleep monitor, SMS alert और heart rate monitor model number है G26 तो चली दोस्तों unboxing करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या content इस box के अंदर हमें मिलते हैं साथी साथ दोस्तों मैं आपको बता दूँ के यह smart watch android और iOS दोनों पर support करती है तो यहाँ पर यह unboxing हमने कर ली है और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि smart watch available है और साथी साथ उसका charging cable थोड़ा सा different है हमारे बाकी smart watches से तो यहाँ पर इसे charge करने के लिए हमें एक clipping दी गई है यानि कि इसे आप अपने smart watch पर clip करके उसे charge कर सकते है तो इसे आप अपने charger पर attach करें और आसानी से charge करें मैं आपको बता दूँ के यहाँ पर यह smart watch चार्ज होने के लिए आपको एक घंटा लगेगा और उसके बाद seven days का battery backup time यह आपको देगा तो चलिए यहाँ पर हम pick करते हैं हमारे smart watch को और यहाँ पर यह smart watch लगभग बहुती soft material से बनी हुई है साधी साथ box के अंदर हमें मिलता है एक manual जो different languages में आपको मिल जाएगा सिर्फ दो languages जो है Chinese और English language के अंदर तो इन सबी चीज़ों को side में रखते हैं और हमारे smart watch पर जड़ा सा थोड़ा सा एक look और एक ध्यान देते हैं तो सबसे पहले इसे on कर देते हैं तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताओ कि यह एक touch screen smart watch नहीं है बलकि इसके उपर आपको एक touch sensor button दिया हुआ है जिसके तुरू ही आप smart watch को operate करेंगे तो देखें यह touch button प्रेस करें और देखें यह light up हो गया है तो चलिए फिलाल तो इसकी wrapping जो है काच के उपर जो है उसे हम निकाल देते हैं तो अब यह थोड़ी बैटरीन और खुब सुरत नजर आ रही है तो यहाँ पर दोस्तों इसके screen की अगर बात करें तो यह एक 0.96 inch की TFT color screen है जो एक दिखने में वैसे बहुत ही बैटरीन सी screen है इस पर आपको 3 different kind of faces मिल जाएंगी याने की 3 different dials आप set कर सकते हैं और बहुत सारी अच्छे option है जैसे की battery यहाँ पर टाइम उपर आपको date मिल जाएगा और साथी साथ कुछ और option है जैसे heart rate, calories burn करना और कितने time आपने steps लिये हैं तो यह सारी details आपको अपने screen पर ही देखने मिल जाएगी और अगर आप अपने button को hold करके रखे तो यहाँ पर आप अपने face values को भी change कर सकते हैं तो total 3 type of faces इसके अदर available है यह देखें तीसरा face तो button को सिर्फ दबा कर रखे यानि की touch करके रखे और आपके face values चेंज हो जाएंगे यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे features मिलते हैं इसके अंदर training, calories burn, heart rate, blood pressure, बहुत सारे अच्छे कासे option हैं तो चलिए एक-एक option मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों इसके viewing angle की बात करें तो बहुत ही बैतरीन है viewing angle हर एक angle से आप इस watch को आसानी से देख सकते हैं तो चलिए इसके कुछ features के उपर बाते करते हैं तो इसके सबसे पहले features की तरफ चलते हैं यानि के पहले function की तरफ जो है step count सबसे पहला feature है step count आप आसानी से step count चेक कर सकते हैं पूरे दिन का कितनी calories आपने बन की है वो आप चेक कर सकते हैं कितने kilometer आपने walking कर ली है training mode available है टच करके रखे बटन को और आप 4 training mode में एंटर करेंगे आप देख सकते हैं jogging, cycling, mountaineering या फिर walking तो चार sports mode available है तो ये था training portion उसके बाद अगर देखे क्या option है तो ये एक sleep mode है यानि कि आपने कितना time sleep लिया है वो आपको पता चलेगा ये heart rate sensor है जिसके तुरो आप अपने heart rate को चेख कर सकते है और ये है blood pressure sensor यानि कि आप इसके तुरू blood pressure चेख कर सकते है और ये है oxygen level चेक करना messages चेक कर सकते हैं अगर आपने अपने mobile phone को इससे साथ connect किया है तो साथी साथ stop watch दी गई है आप चाहे तो stop watch का use कर सकते है किसी एक event या किसी एक किसी भी sports activity के लिए तो इसे रोक कर pause करके या फिर आप play कर सकते है और last में find phone इस button को press करके आप अपने mobile phone को धून सकते है और power on off इसे आप चाहे तो switch off कर सकते है system setting जिसके तुरू आप अपने smart watch को mobile phone से connect कर पाएंगे Bluetooth के जरीए तो इतने ही features available है दोस्तो इस smart watch के अंदर तो इतनी सारे अच्छी खासे facilities के साथ ये smart watch आपको मिलती है और सबसे अच्छी खास बात करें तो इसका जो belt है वो बहुत ही softer है बात करें इसके belt के quality के तो ये एक silika gel type silicon belt है और बहुत ही soft belt है इसे आप, आपके हाथों में actually ये बहुत ही पढ़िया और बढ़ा आराम तायक मैसूस होगा तो ये थी दोस्तो कुछ खास बते हमारे smart watch की उमीद है कि ये smart watch आपको पसंद आई होगी अगर ये आपको खरीदनी है या खरीदनी की इच्छा रखते है तो इसका purchase link मैंने description box में दिया हुआ है खरीदना चाहे तो जरूर खरीदिये ये smart watch आपको आसानी से मिल जाएगी इंडिया में आसानी से ये import भी हो जाती है तो यहाँ पर मैं ये आपको clip करके दिखा देता हूँ कैसे इसे charging clip पर लगाया जाता है ये आप देख पाएंगे ओके सो बहुत ही बैती ही से smart watch खरीदना चाहे दोस्तो जरूर खरीदे इसका purchase link description में मौझूद है साथी साथ दोस्तो अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो जरूर सब्सक्राइब कीजेगा हमारे चानल को और bell icon को भी जरूर दबाएगा सबसे important वही है कि bell icon को दबाए ताकि हमारे वीडियो के notification आप तक सबसे पहले पहुच जाए करे बहुत बहुत शुगरे दोस्तो इस video को देखने के लिए आपका दिन शुब हो